जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, हाल ही में एक ऐसा वीडियो को मैं देखा जहां पे बताया जा रहा था कि indian navy द्वारा France से न्यूक्लियर पावर सबमरीनों को खरीदा जाएगा। और दोस्तों, इस वीडियो में एक तरीके से France को रशिया से भी बड़ा भारत का पार्टनर बताया गया और India और France के फ्यूचर सबमरीन डील को न्यूक्लियर पावर सबमरीन के डील का दर्जा दिया गया। वैसे आप सब लोगों को पता ही होगा कि India और France के बीच में project 75 आई सबमरीन को लेकर भी बातचीत हो रहा है और France की तरफ से India को एडिशनल Scorpène class submarine का भी ऑफर किया गया। पर क्या इन ऑफरों के अलावा India और France के बीच में ऐसा कोई डील हो रहा है जो न्यूक्लियर पावर सबमरीन रिलेटेड हो? दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को India और France के बीच में बीते कुछ सालों में घटे हुए हर एक बातचीत और हर एक ऑफर के बारे में बताऊंगा। साथ में ये भी बताऊंगा कि आने वाले समय में क्या indian navy के बेड़े में French made nuclear submarine भी जुड़ सकता है। तो दोस्तों, जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, indian navy की तरफ से फिलहाल project 75 आई के तहत छह सबमरीन खरीदने के लिए ही आगे बढ़ा जा रहा है और पब्लिक फोरम में ऐसा कोई भी जानकारी नहीं दिया गया जिसके तहत हम कह सकते हैं कि इन छह सबमरीनों के अलावा indian navy foreign country से कुछ और सबमरीन खरीदेगा। दोस्तों, indian navy के ये जो टेंडर है ये project 75 आई के अपग्रेडेड टेंडर है, जहां पे Scorpène class submarine से और भारी भरकम और आधुनिक सबमरीनों को indian navy द्वारा खरीदा जाएगा। Scorpène class submarine जहां पे France से खरीदा गया, इसीलिए France को ही सबसे ज्यादा महत्व दिया जा रहा है। और दोस्तों, France की तरफ से एडिशनल Scorpène class submarine के अलावा टोटल दो अन्य class के सबमरीन का भी ऑफर project 75 आई के तहत किया गया है। इनमें पहला सबमरीन का नाम आता है स्कॉर्पियन एक्सेल, या फिर आप इसे स्कॉर्पियन के बड़े आकार का सबमरीन कह सकते हैं। दोस्तों, indian navy के जरूरतों को देखते हुए ही स्कॉर्पियन class के सबमरीन के आकार को लंबा और वजन को थोड़ा बढ़ा के ये स्कॉर्पियन एक्सेल सबमरीन का डिजाइन किया गया है। French अथॉरिटी के मुताबिक इन Scorpène class सबमरीनों का लंबाई ओरिजिनल कलवरी class submarine से थोड़ा ज्यादा होगा ताकि इसमें वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम और ब्रह्मोस मिसाइलों के लॉन्चरों को लगाया जा सके, जबकि इसके वजह से सबमरीनों के वजन भी पहले के तुलना में थोड़ा भारी होगा। दोस्तों, इसके अलावा French अथॉरिटी की तरफ से यह भी कहा गया है कि ये जो नया सबमरीन है इसमें India और France दोनों के ही ऑनबोर्ड सिस्टम और टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया जाएगा। French अथॉरिटी की तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि यह स्कॉर्पियन एक्सेल सबमरीन का वजन 1800 से 1900 टन के दरमियान होगा, जबकि ओरिजिनल स्कॉर्पियन का वजन करीब करीब 1600 टन है और इसका लंबाई भी ओरिजिनल Scorpène submarine से करीबन 7 से 8 मीटर ज्यादा होगा। पर दोस्तों, ये जो ऑफर था ये France की तरफ से भारत को किया गया इनिशियल ऑफर था। इसके बाद France की तरफ से इस ऑफर को अपग्रेड करते हुए अपना एक नया design S M X three point zero submarine का ऑफर किया गया। दोस्तों, ये जो S M X three class submarine का बात कहा गया था ये भी French कंपनी नेवल ग्रुप का ही एक डिजाइन है और नेवल ग्रुप के बयानों के मुताबिक इसका वजन करीबन 3000 टन के आसपास होगा। मतलब ये France का नया जनरेशन के न्यूक्लियर पावर सबमरीन के तुलना में करीबन 1000 टन हल्का, जबकि स्कॉर्पियन एक्सेल class के तुलना में करीबन 1100 से 1200 टन ज्यादा वजनी होगा। दोस्तों, इन सबमरीनों को लेकर भी French अथॉरिटी का कहना है कि इसमें वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम लगाया जा सकता है, जिसके द्वारा ब्रह्मोस और निर्भय जैसे इंडियन मिसाइलों को भी लॉन्च किया जा सकेगा।
दोस्तों, इन वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों का संख्या भी आठ बताया गया, जबकि इन लॉन्चरों के पास ये भी कैपेबिलिटी होगा कि ये समुद्र के नीचे से ड्रोन को भी लॉन्च कर पाए। दोस्तों, इंडिया के जो project 75 आई के सबमरीन है, उसके रिक्वायरमेंट में स्कॉर्पियन एक्सेल क्लास के कुछ कमियाँ रहने की वजह से France की तरफ़ से ये नया सबमरीनों का ऑफ़र किया गया। पर दोस्तों, बात अगर यहाँ तक रहता तो हम कहते कि इंडिया और France शायद न्यूक्लियर पावर सबमरीन के तरफ़ आगे नहीं बढ़ रहा है। पर इससे आगे भी France की तरफ़ से भारत को Barracuda class के डिज़ाइन का भी ऑफ़र किया गया। दोस्तों, यहाँ पे ये Barracuda class वही सबमरीन है जिसे next generation French nuclear power attack submarine कहा जाता है। दोस्तों, Barracuda class submarine के अगर आकार और वज़न को देखें तो आप इसे एक non nuclear diesel electric conventional submarine के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं। पर France द्वारा एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए छोटे आकार के सबमरीन में भी न्यूक्लियर रिएक्टर का इस्तेमाल करके इसे एक powerful nuclear power attack submarine में कन्वर्ट किया गया। और दोस्तों, यही डिज़ाइन को France की तरफ़ से अब भारत के लिए भी ऑफ़र किया जा रहा है। दोस्तों, Barracuda class submarine के वज़न 4000 से लेकर 5000 टन के बीच में है और इसका लंबाई करीबन 100 मीटर से थोड़ा कम है। मतलब इसे आप indian navy के project 75 आई के तहत इशू किया गया टेंडर के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं। और France के नया ऑफ़र के तहत Barracuda class के सबमरीन के डिज़ाइन के साथ या फिर बोले तो इस सबमरीन के साथ ही बिना न्यूक्लियर पावर रिएक्टर के भारत को project 75 आई के लिए छह सबमरीनों का ऑफ़र किया गया। दोस्तों, शायद इसी बात को लेकर ही सबसे ज़्यादा चर्चा हो रहा है और कहा जा रहा है कि इंडिया और France आने वाले भविष्य में न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन को ज्वाइंटली कंस्ट्रक्ट करेगा। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं कि इंडिया के न्यूक्लियर पावर सबमरीनों के लिए क्या संकल्प है। मतलब आने वाले समय में इंडिया अपने बेड़े में किस किस तरीके का कौन कौन सा न्यूक्लियर पावर सबमरीन शामिल करने जा रहा है। दोस्तों, indian navy के अगर फ्यूचर प्लान को देखें तो स्कॉर्पियन क्लास के बाद project 75 आई के अलावा इंडिया द्वारा और किसी तरीके का कोई भी conventional submarine के बारे में फ़िलहाल तो नहीं सोचा जा रहा है, जबकि इंडिया द्वारा जितना भी अभी सबमरीनों के प्रोजेक्टों के ऊपर काम किया जा रहा है, उनमें ज़्यादातर सबमरीन न्यूक्लियर पावर सबमरीन है। इवन अगर फ्यूचर के indian navy के सबमरीन के लिस्ट को देखें तो इसमें टोटल चार अलग अलग टाइप के न्यूक्लियर पावर सबमरीन जुड़ने जा रहा है, जिनमें से सबसे पहला सबमरीन के बारे में आप सबको पता ही है, और वो है Arihant class के nuclear power ballistic missile submarine. इस class का टोटल चार सबमरीन indian navy के लिए बनाया जा रहा है, जिनमें से पहला सबमरीन मतलब INS Arihant indian navy में शामिल हो चुका है। INS Arighaat का फ़िलहाल सी ट्रायल चल रहा है और इसे भी जल्द ही indian navy में शामिल कर लिया जाएगा। पर दोस्तों, इसके जो बाकी बचे दो सबमरीन है, ये पहले दो सबमरीन के तुलना में आकार में बड़ा और ज़्यादा एडवांस होगा। INS Arihant और INS Arighaat जहाँ पे 6000 टन का है, वहीं पे आने वाले दो सबमरीन 7000 टन के आसपास का होगा। दोस्तों, अरिहंत क्लास के बाद इंडिया द्वारा रशिया से भी एक सबमरीन को लीज में लिया जाएगा, जिसे हम चक्र थ्री के नाम से भी जान रहे हैं। फ़िलहाल इसके ऊपर कहाँ तक काम चला है उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन पिछले रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया और रशिया के बीच में फ़िलहाल प्राइस नेगोशिएशन चल रहा है और जल्द ही इसे भी कंप्लीट कर लिया जाएगा। दोस्तों, तीसरा और चौथा जो सबमरीन है, ये indian navy को आने वाले समय में एक महाशक्ति बनाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। और दोस्तों, ये एक तरीके से इंडियन ओशन के अंदर इंडिया के दबदबे को भी मज़बूत करेगा। दोस्तों, तीसरा प्रोजेक्ट है एस फाइव class submarine, जो कि इंडिया के आने वाले समय का भारी भरकम nuclear power ballistic missile submarine होगा। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के तहत टोटल छह सबमरीनों को बनाया जाना है और आपको सुन के हैरानी होगा कि इनमें से हर एक सबमरीन का वज़न करीबन साढ़े तेरह हज़ार टन होगा। प्रोजेक्ट के डिज़ाइन फ़ेज़ ऑलरेडी शुरू हो चुका है और INS Arihant class के सबमरीन के कंस्ट्रक्शन खत्म होने के तुरंत बाद ही इसका कंस्ट्रक्शन शुरू कर दिया जाएगा। दोस्तों, ये ballistic missile submarine के अलावा इंडिया खुद का इंडिजीनियस SSN मतलब न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन के ऊपर भी काम कर रहा है। और दोस्तों, इन सबमरीनों को भी INS Arihant के तर्ज पे ही बनाया जाएगा और इसका वजन भी लगभग उतने ही होगा। दोस्तों, इन सबमरीनों के प्रोजेक्ट में टोटल छह सबमरीन indian navy के लिए बनाया जाएगा और ये टोटली इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी और इंडिया के शिपयार्ड में बनेगा। दोस्तों, बाकी के सभी न्यूक्लियर पावर सबमरीन भारत में ही बन रहा है सिवाय चक्र क्लास के सबमरीन के। और दोस्तों, फिलहाल पब्लिक फोरम में indian navy के इन प्रोजेक्टों के अलावा और किसी भी प्रोजेक्ट के बारे में कोई जानकारी नहीं है। इवन दोस्तों, आपके जानकारी के लिए मैं ये भी बता दूं कि कोई भी देश किसी और देश के साथ ज्वाइंटली न्यूक्लियर पावर सबमरीन तो एटलीस्ट नहीं बना सकता है। और इंडिया अभी तक एमटीसीआर का मेंबर नहीं बना है, तो इसलिए हम ये भी कह सकते हैं कि France के लिए भी खुफिया तरीके से भारत के साथ इस तरीके के प्रोजेक्ट में काम करना काफी ज्यादा मुश्किल होगा। पर अगर project 75 आई के तहत इंडिया को France की तरफ से Barracuda class के नॉन न्यूक्लियर सबमरीनों का ऑफर किया जाता है और इंडिया द्वारा इसे सिलेक्ट किया जाता है, तो ये आने वाले समय में indian navy के indigenous nuclear power attack submarine के डिजाइन कैपेबिलिटी को बढ़ा देगा और आने वाले समय में इंडिया इंडिजीनियस SSN के बाद छोटे आकार के न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को भी बना पाएगा, जो आकार में नॉन न्यूक्लियर conventional submarine के बराबर होगा और कम नॉइस पैदा करने वाला सबमरीन होगा। तो दोस्तों, जिस तरीके से France और भारत एक दूसरे के साथ ज्वाइंटली आगे बढ़ रहा है और जिस तरीके से France द्वारा अब भारत को डिफेंस सेक्टर में एक के बाद एक मदद किया जा रहा है, उससे यह कहना भी गलत नहीं होगा कि आने वाले समय में इनडायरेक्टली France के द्वारा भारत को न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों के डिजाइन के ऊपर भी मदद किया जा सकता है, जो भारत की इंडिजीनियस सबमरीनों के कंस्ट्रक्शन को तेज गति या फिर और ज्यादा मजबूत करेगा। पर फिलहाल हमें इंतजार उस दिन का है जब इंडिया एमटीसीआर का मेंबर बनेगा और एमटीसीआर के मेंबर बनने के बाद France और भारत के बीच में जो फिलहाल बंदिशें है उसे भी दूर किया जाना संभव हो पाएगा और दोनों देश ज्वाइंटली एक साथ छोटे आकार के न्यूक्लियर रिएक्टर और सबमरीनों में इस्तेमाल होने वाले टेक्नोलॉजियों के ऊपर भी तेज गति से काम कर पाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।